हम लोग समझेंगे इम्प्लाइड कंपैरिजन के बारे में। इम्प्लाइड कंपैरिजन का मतलब ये होता है कि किसी भी सेंटेंस में किसी भी सेंटेंस में हमें Comparative डिग्री देखने को ना मिले, लेकिन वहाँ पे कंपैरिजन हो रहा हो, तो वह हम वहाँ पे क्या करेंगे, कैसे इसको सॉल्व करेंगे, कैसे उस एरर को फाइंड आउट करेंगे, वो सारी चीज़ें बहुत ही डिटेल में। एक बात और है कि implied comparison most of the books में नहीं मिलता है, तो मैं उन लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि जिन लोगों को मेरी बात समझ में अगर ना आए, मैं जितने एग्जांपल्स बताऊं उनमें से एक भी एग्जांपल समझ में ना आए, ये सारे में से कोई एक ना आए या सारे ना आए, तो कमेंट मत करना कि समझ में नहीं आया है। आप वीडियोस को मल्टीपल टाइम्स देखना, और आज देखा, आज दो तीन बार देख लिया, कल परसों देख लिया, फिर कुछ समय बाद देख लिया, ऐसे देखना, तब आपको ये क्लियर होगा। क्योंकि लॉजिक क्या है कि पहली बात तो हमें अगर कोई चीज़ नहीं आती है और उसको बिल्कुल नहीं आती है तो तो बिल्कुल समझ में नहीं आएगी एक बार में, आती थी लेकिन क्लियर करना था तो समझ में आ जाएगा। जिनको ये चीज़ बिल्कुल नहीं आती है उनको टाइम लगेगा समझने में, इसलिए मैंने इसको पहले ही बता दिया है। अब आते हैं टॉपिक पे। This sorry his book is costlier than Ram. उसकी किताब राम से महंगी है। उसकी किताब राम से महंगी नहीं है, उसकी किताब राम की किताब से महंगी है। तो अब ध्यान दो, यहाँ पे पजेसिव एडजेक्टिव है और यहाँ पर एक नाउन है, और यहाँ पे केवल नाउन है। हम पजेसिव एडजेक्टिव की तुलना पजेसिव एडजेक्टिव से कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे दो तीन तरीके हैं, या तो मैं राम की जगह या तो मैं लिख दूँ राम्स, राम की किताब, अपोस्ट्रोफी का मतलब राम की किताब यहाँ पर हो जाएगी। लेकिन राम्स ये थोड़ा सा अजीब लगेगा देखने में। एक तरीका, सबसे सही तरीका लिखने का, that of Ram, that of Ram. अब ये that of कहाँ से आ गया? जब कोई एक वस्तु की तुलना, कोई भी एक चीज़ की तुलना अगली चीज़ से करते हैं तो वहाँ पर हम लोग that of का यूज़ करेंगे। जब प्लूरल आएगा तब क्या आएगा वो बताएंगे अभी आगे। अपोस्ट्रोफी यानी कि पजेसिव एडजेक्टिव का कंपेयर करने के लिए एक तरीका ये रहा, एक तरीका ये रहा। सबसे सही तरीका कौन सा है वो ये वाला। फिर ये वाला बताया क्यों, रीज़न है कि बहुत सारी जगह पर हमें ये भी लिख के मिल सकता है। तो पजेसिव का कंपैरिजन पजेसिव से, और सबसे अच्छा तरीका है that of का यूज़ हम लोग ऐसे कर सकते हैं। तो अर्थ क्या हुआ कि उसकी किताब राम की किताब से ज़्यादा महंगी है, ये गलत हुआ यहाँ पर। His bag is bigger than your. अब आप ध्यान दो, उसका बैग तुम्हारे वाले से ज़्यादा बड़ा है। तो मैंने बताया था आपको पजेसिव एडजेक्टिव वाली जो शब्द हैं योर, माई, अवर, इनके बाद कोई ना कोई नाउन चाहिए होता है। अगर वो शब्द हमें अकेले लिखने पड़ते हैं, अगर वो शब्द हमें अकेले लिखने पड़े तो फिर पजेसिव प्रोनाउन का यूज़ करते हैं, मतलब फोर्थ नंबर वाली line, mine, yours, ours, theirs, his, ऐसे। तो यहाँ पे योर ना होकर के हो जाएगा योर्स, इस योर्स के अंदर हो जाएगा बैग। उसका बैग तुम्हारे बैग से ज़्यादा बड़ा है। अब बात आई समझ में? देखो प्रोनाउन वाली बात अब यहाँ पे फॉलो हुई। हर एक चीज़ हर जगह क्लियर नहीं हो सकती है, इसलिए जब तक पूरा सिलेबस नहीं देखोगे तब आपको, तब तक आपको कोई चीज़ क्लियर नहीं होगी। मैं एडवर्ब पढ़ा रहा हूँ, उसमें कोई वर्ड प्रपोजिशन की तरह भी काम कर रहा है, तो वो चीज़ प्रपोजिशन क्लियर होगी, वो चीज़ प्रपोजिशन वाली एडवर्ब में भी होगी और प्रपोजिशन में भी होगी। यानी दोनों कॉन्सेप्ट हम ना दोनों जगह पढ़ेंगे, लेकिन कॉन्टेक्स्ट के अकॉर्डिंग पढ़ेंगे। ठीक है, अब आगे आते हैं। Your clothes are more comfortable than Shiva, तुम्हारे कपड़े शिवा के कपड़े से ज़्यादा कंफर्टेबल हैं। तो देखो योर पजेसिव आ गया, क्लॉथ्स मेरा प्लूरल है, यहाँ पे सिंगुलर था, तो शिवा को हटाएंगे, यहाँ पर यूज़ करेंगे दैट की जगह दोज ऑफ शिवा। ठीक है, शिवास कर सकते हो, लेकिन सबसे अच्छा तरीका क्या है, दोज ऑफ शिवा। तो शिवा के कपड़ों से, शिवा के कपड़े कम कंफर्टेबल हैं बजाय तुम्हारे कपड़े ज़्यादा हैं। The climate of Delhi is, यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब की कमी, इज़ हॉटर देन लखनऊ। यहाँ पे L U C K N O W, यहाँ पे स्पेस नहीं है, लखनऊ है शब्द, यानी कि दिल्ली का क्लाइमेट जो है वो लखनऊ से ज़्यादा गर्म है। तो लखनऊ से नहीं, लखनऊ के क्लाइमेट से। अब ध्यान दो, क्लाइमेट यहाँ पर सिंगुलर है और यूज़ हुआ है ऑफ। फिर समझो, अपॉस्ट्रोफी एस को घुमा करके हम लोगों ने ऑफ से लिखा हुआ है, द दिल्लीज क्लाइमेट नहीं, द क्लाइमेट ऑफ दिल्ली। तो हमने क्या ध्यान दिया कि लखनऊ का लखनऊ, लखनऊ यहाँ पे दिल्ली, लखनऊ और दिल्ली यहाँ पे शब्द हो गए। यहाँ पे प्रपोर्शन आई है मेरी ऑफ, तो लगा दो ऑफ। इसके पहले क्लाइमेट सिंगुलर है इसलिए यहाँ पर आ जाएगा that. That of Delhi, the climate of Delhi is hotter than that of Lucknow. ये दैट ऑफ का मतलब द क्लाइमेट ऑफ दिल्ली का लखनऊ इधर पे हो गया है। तो दिल्ली के क्लाइमेट से, दिल्ली का क्लाइमेट ज़्यादा गर्म है बजाय लखनऊ के क्लाइमेट। तो इस तरह से बनाते हैं। तो दो बातें निकल के आई, या तो अपॉस्ट्रोफी एस, अपॉस्ट्रोफी एस या फिर possessive adjective के लिए आगे चल कर के या तो दैट ऑफ या फिर दोज ऑफ का यूज़ हम लोग करते हैं। ये बात आप नोट डाउन कर लीजिए। फिर इसके बाद आगे देखते हैं, इसको मैं इरेज कर देता हूँ यहाँ पर जगह का मैं।
The bricks of your company is heavier than Mister Sharma. आपकी कंपनी की जो ब्रिक्स मतलब जो ईंटें हैं वो मिस्टर शर्मा से नहीं, मिस्टर शर्मा की कंपनी से ज़्यादा हैवी हैं। तो अब ध्यान दो, मिस्टर शर्मा यहाँ पे योर कंपनी, तो हमें करना क्या है कि मिस्टर शर्मा की कंपनी, तो देखो पहले तो यहाँ पे ऑफ का ले लो, ऑफ ब्रिक्स ज़्यादा तो यहाँ पर आ जाएगा those, those of mister Sharma, mister Sharma एक कंपनी का नाम है। अब मिस्टर शर्मा कैसे पता करेंगे, तो सरनेम लग रहा है। देखो the bricks of your company, तुम्हारी कंपनी के ईंटें जो हैं, अब यहाँ पे अब ध्यान दो, इज जो आ रहा है वो इज जो है वो तो ब्रिक्स के अकॉर्डिंग आना चाहिए, क्योंकि ब्रिक्स की बात चल रही है। तो यहाँ पे इज ना आकर क्या आएगा मेरा are. The bricks of your company are heavier than those of mister Sharma's company. अब यहाँ पे पजेसिव कैसे आ गया, एक तो मिस्टर शर्मा की कंपनी भी दिखाना है और साथ ही साथ मुझे यहाँ पर साथ ही साथ मुझे यहाँ पर ब्रिक्स का कंपैरिजन भी करना था। तो यहाँ पे दो बातें निकल के आई, एक तो इसको पूरा करने के सेंस में मुझे मिस्टर शर्मा से लगाना पड़ा, ठीक है, और दूसरी बात यह है कि द ब्रिक्स ऑफ को बैलेंस करने के लिए मुझे यहाँ पर दोज ऑफ लगाना पड़ा। एक बात यहाँ पे दो प्रॉब्लम थी, एक तो ये सरनेम है और ये कंपनी नहीं थी, सरनेम का कंपनी सेंस देने के लिए अपॉस्ट्रोफी एस का यूज़ करना पड़ा, कंपनी हो गई कॉमन। अब इसको सॉल्व करने के लिए हम लोगों ने यहाँ पर लगाया दोज ऑफ. यहाँ पे दो चेंजिंग होनी थी, हर सेंटेंस में मैं चेंजिंग कर रहा हूँ ताकि आपको नए नए कॉन्सेप्ट मिलते रहें और इनको नोट डाउन भी करना है आपको। The money in the pocket is better than bag, मतलब जो पॉकेट में मनी होते हैं वो ज़्यादा अच्छे अच्छे होते हैं बजाय बैग के। मतलब मैंने तो रख ली पॉकेट में, आपने रख ली बैग में, तो मैंने कहा कि बैग में रखने से बढ़िया कि अपनी जेब में रुपए रख लो, अगर खोएंगे ना तो पता चल जाएगा, बैग खो गया तो सब समस्या हो जाएगी। अब यहाँ पर हमें करना क्या है कि अब की बात देखो, पॉकेट की जगह पर यहाँ पे मिल गया बैग, लेकिन अब की बार मुझे मिला यहाँ पर इन, प्रपोर्शन चेंज हुई। देखो यहाँ पे कोई प्रपोर्शन थी नहीं तो मैंने ऑफ को कॉमन ले लिया, यहाँ पर ऑफ थी तो मैंने ऑफ ही ले लिया। यहाँ पर मैं क्या करूँ, तो यहाँ पर करना क्या है, पहले तो then के बाद हमें करना है मनी अनकाउंटेबल है तो यहाँ पर आ जाएगा दैट, प्रपोर्शन इन है तो यहाँ पर इन ही लेना होगा, ये आपको ध्यान देना था नई चीज़। देन इन, यहाँ पे प्रॉब्लम होती दा की, क्योंकि द पॉकेट तो यहाँ पर भी दा आएगा, द बैग.
ध्यान देते हैं एक एक बातों पे कि कितनी सारी चेंजिंग यहाँ पर हो रही हैं, उन सभी चेंजिंग्स को आपको फॉलो करना। प्रपोर्शन की यहाँ पर चेंजिंग थी specially. It is getting dark, ये बड़ा बड़ा स्पेशल है। हम लोग कहते हैं कि अंधेरा हो रहा है, तो यहाँ पे कुछ वर्ब्स हैं, ये वर्ब्स मैं आपको बताऊंगा, इनको आई थिंक इनकोटिव वर्ब्स बोलते हैं। तो आई इनकोटिंग वर्ब्स ऐसी कुछ इनका नाम है, मुझे एग्जैक्टली अभी याद नहीं आ रहा है। तो कुछ वर्ब्स ऐसी होती हैं जैसे कि गेट है, ग्रो है और बिकम। ये तीन वर्ब्स ऐसी हैं जिनके बाद अगर डिग्री आएगी तो Comparative डिग्री ही आएगी हमेशा। ये रूल अभी आगे मिलेगा आपको। इन वर्ब्स के बाद हमेशा Comparative डिग्री लगाते हैं। क्यों लगाते हैं? हम लोग कहते हैं इट इज़ डार्क, ठीक है, इट इज़ गेटिंग डार्क। अब जरा ये होता मैंने कहा कि अंधेरा हो रहा है, जब मैंने बोला कि अंधेरा हो चुका था तो रुक गया था, अगर रुक गया था तो मैं बोलूँ इट इज़ डार्क. अगर शाम हो, हो चुकी है और अभी रात होने वाली और अंधेरा चल रहा है, होने वाला भी, इसका मतलब वो जारी है, तो रुका नहीं है। अगर रुका है तो पॉजिटिव डिग्री, और अगर वो चल रहा है तो Comparative डिग्री होगा। इट इज़ गेटिंग डार्कर, अंधेरा हो रहा है, इसलिए यहाँ पर डार्कर आएगा। अगर मैं इसके बाद एक और डिग्री लगाता हूँ एंड का, तो वो भी Comparative डिग्री ही आएंगी। एक या मल्टीपल डिग्रीज लगाओगे तो वहाँ पे आपको Comparative डिग्री ही लगानी पड़ेगी। It is becoming darker, it is growing darker, it is getting darker, सारे सेंटेंस करेक्ट हैं। फिर इसके बाद इट इट बिकेम ईजी नहीं होगा, ईजियर होगा। अभी मैंने आपको बताया था यहाँ पे फॉर्म कोई भी हो उन वर्ब्स की, लेकिन डिग्री हमेशा आएगी Comparative. इट बिकेम ईजियर, ये आसान हो गया। The crops is growing large नहीं होगा, लार्जर होगा। क्रॉप बड़ी हो रही है, फसल बड़ी हो रही है। अब दूसरी बात ये क्रॉप को क्या काउंट कर सकते हो? देखो क्रॉप जो है वो अनकाउंटेबल भी होती है। दूसरी बात ये क्रॉप का मतलब फसल होता है, क्रॉप्स का मतलब फसल होता है, फसल अनकाउंटेबल, उसको काउंट नहीं कर सकते हो आप, वेट कर सकते हो। काउंटेबल अनकाउंटेबल, ये बात डिटेल में देखी थी। It it is not getting hard and hard, it is not getting harder, harder and harder, sentence हमारा करेक्ट हुआ। To be good at reading is more important than thinking anything. To be good at reading, पढ़ाई में अच्छा होना इज़ मोर इम्पोर्टेंट, वो ज़्यादा अच्छा है, अच्छा होता है बजाय थिंकिंग एनीथिंग। नहीं, फालतू बातें सोचने से अच्छा है कि पढ़ाई में दिमाग लगा लो, उससे कुछ ना कुछ बेनिफिट मिलेगा। नॉर्मल तरीके से मैंने समझा दी जो हम लोग आपस में बोलचाल में लाते हैं। जो मैंने बोला है उस हिसाब से तो ये सेंटेंस एकदम करेक्ट लग रहा है, लेकिन अब सेंटेंस में यहाँ पे इम्प्लाइड कंपैरिजन फॉलो होगा जो अभी तक हो रहा था, लेकिन अब रियल वाला और होगा, अब भयंकर वाला होगा। कैसे होगा आप ध्यान दो तो यहाँ पर यहाँ पर रीडिंग आया और यहाँ पर आया थिंकिंग, इसका मतलब वर्ड्स तो मैच हो गए हैं, लेकिन इसके पहले मैं ध्यान दूँ प्रपोर्शन आई है एट, तो हमने अभी सीखा था वहाँ पे इन आया था तो यहाँ पे लगाना पड़ेगा एट। अब इसके पहले मुझे मिला इन्फिनेटिव, अब यहाँ पे रूल फॉलो होता है, उसको समझ लो और इसको समझ लो एक बार। इसमें क्या था कि आपका, हाँ, द मनी इन, यहाँ पे क्या था कि यहाँ पे मनी का कंपैरिजन वगैरह होता है, यहाँ पे एक नाउन आया था, सभी में नाउन और प्रोनाउन ही चल रहे थे, लेकिन अब की बार ये क्या हुआ यहाँ पर कि यहाँ पर इन्फिनेटिव है, आप ध्यान दो टू प्लस वी वन, ये इन्फिनेटिव है। तो रूल यहाँ पे निकल के ये आता है आपका कि जब इन्फिनेटिव मिले और कोई प्रपोर्शन मिले तो हम कंपैरिजन में देन के बाद, तो हम कंपैरिजन में देन के बाद ये प्रपोर्शन फॉलो करते हैं केवल, और बाकी का कुछ भी नहीं लगाते हैं। तो यहाँ पर इन्फिनेटिव के लिए, इन्फिनेटिव के लिए हम यहाँ पे कोई वर्ड नहीं लगाएंगे, वो यहाँ पर सेंस में ऑटोमेटिक आ जाएगा। To be good at reading is more important important than at thinking anything. और इसका सेंस क्या निकला पूरा, जैसे मैं इसको अगर रियल में लिखना चाहूँ पूरा, तो to be good at reading is more important than to be good at thinking anything. कोई भी अच्छी चीज़ सोचने, यानी कि कोई भी to be good at thinking anything, कोई भी अच्छी चीज़ सोचने से बढ़िया ये है कि हम लोग पढ़ाई में दिमाग लगाएं, उससे कुछ अच्छा प्राप्त करें तो वो ज़्यादा बेटर है। हालांकि थिंकिंग बुरी नहीं है, अगर कोई व्यक्ति फालतू बातें सोच रहा है, उसको लग रहा है बहुत ही अच्छी बातें सोच रहा है, टाइम पास कर रहा है, तब मैं सेंटेंस बोल रहा हूँ कि फालतू बातें तुम जो सोच रहे हो ना, जो तुम्हें अच्छी लग रही हैं, उससे बढ़िया तुम पढ़ाई कर लो तो तुम्हारा दिमाग लग जाएगा पढ़ाई में, कुछ बेनिफिट होगा। ऐसे अगर बोलना है तो उस सेंस में इन्फिनेटिव के लिए कुछ भी नहीं आएगा, जो प्रपोर्शन वही सेम प्रपोर्शन फॉलो होगी, बाकी सेंटेंस मेरा करेक्ट हो जाएगा। समझ में नहीं आया है तो इसको टाइम दो समझने के लिए, तरीका यही है। आप न्यूज़पेपर्स आप उठा लो, कुछ भी उठा लो, आपको ऐसे ही तरीके लिखे हुए मिलते हैं जो समझ में नहीं आते हैं, इनका लॉजिक यही है। Recently the development in the IT sector, यहाँ पे IT मैं लिख दे रहा हूँ, IT sector होगा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, यहाँ पे IT बड़ा आई ओ टी होगा। हाल ही में the development in the IT sector, हाल ही में जो आईटी सेक्टर में, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सेक्टर में जो विकास हुआ है, has not been as fast as insurance sector. जो हाल ही में आईटी सेक्टर में डेवलपमेंट हुआ है वो उतनी has not been as fast as insurance sector, यानी जितना इंश्योरेंस सेक्टर में हुआ है फास्ट डेवलपमेंट उतना आईटी सेक्टर में नहीं हुआ, क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव सेंटेंस है। अब जरा ध्यान दो, यहाँ पे आईटी सेक्टर है, और यहाँ पर इंश्योरेंस सेक्टर है, तो यहाँ पे इंश्योरेंस सेक्टर और आईटी सेक्टर के बारे में कंपैरिजन नहीं हो रहा है, यहाँ पे डेवलपमेंट का कंपैरिजन हो रहा है। ये दोनों तो अपनी जगह स्टेबल हैं, इंश्योरेंस सेक्टर और आईटी सेक्टर। कंपैरिजन किससे करें, कंपैरिजन उसका वर्क से कर, करेंगे ना हम लोग, तो यहाँ पे डेवलपमेंट का कंपैरिजन होगा। तो अब यहाँ पर करना क्या है, अब हमें यहाँ पर करना ये है कि यहाँ पे हमें केवल एक तो दा की प्रॉब्लम है, इन दा लगाया हुआ है, तो यहाँ पे एक तो लगेगा the, in the insurance sector. दूसरी बात यहाँ पर मिला मुझे इन। अब मैं क्या करूँ, एक तरीका तो ये कि मैं इन पे सेंटेंस को फिनिश कर दूँ, सेंटेंस मेरा करेक्ट है। The development in the IT sector has not been as fast as in the insurance sector. अब आप कहोगे सर मनी वाले में भी तो वहाँ पे इन आया था, आप चाहो तो वहाँ पे दैट हटा देते और इन लगा देते। देखो उस केस में इस केस में थोड़ा सा डिफरेंस ये है कि यहाँ पर सेंटेंस में हम लोग चाहें तो that in the insurance sector कर सकते हैं, लेकिन अगर हम केवल प्रपोजिशन लगा दें और सेंस पूरा निकल आए सेम, सेंस पूरा निकल आए सेम, तो हम वहाँ पर केवल प्रपोजिशन काम चला सकते हैं। अब वहाँ पे क्या हुआ था कि वहाँ पर आपका एक तो आया था पॉकेट, एक आया था बैग। अब ध्यान दो तो बैग का रियल में काम होता है बुक्स रखने का और पॉकेट का रियल काम होता है पैसे रखने का। हालांकि आप चाहो तो अपने डॉक्यूमेंट्स भी रख सकते हो, लेकिन डॉक्यूमेंट वो होते हैं फाइल में। लॉजिक समझो मैं जो समझा रहा हूँ, हर एक चीज़ का अपने प्रॉपर प्लेस होता है। तो मुझे स्पेशली ये समझाना पड़ा कि मैं रुपए की तुलना कर रहा हूँ रखने की अलग अलग जगह पर, लेकिन यहाँ पर आईटी सेक्टर और इंश्योरेंस सेक्टर दोनों में एक ही काम यहाँ पे कॉमन, जिसका नाम है डेवलपमेंट। इसलिए मैं डेवलपमेंट को रिपीट नहीं करूँगा, केवल इन लगा करके प्रपोजिशन से पूरा काम चला सकता हूँ, जो कि सेंटेंस अपना करेक्ट है। कुछ लोग नहीं मानेंगे सर हमें नहीं मानना, हमें तो दैट लगाना ही तो लगा लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हालांकि एरर आपका जो था वो एच के बाद था, ये मैंने आपको समझा दिया है। Clear. My friend has a bigger apartment than Ram's, ये बड़ा स्पेशल है। अब आप कहोगे सर यहाँ पे पजेसिव है और नाउन है, तो यहाँ पे पजेसिव आपने लगा दिया, आपने तो बताया था, या फिर इसकी जगह आपने एक और बताया था कि दैट ऑफ राम कर दो। तो ज़रा दोस्तों ध्यान दो, ये भी गलत है और ये भी गलत है। अच्छा, अगर आप इसको अपॉस्ट्रोफी एस मान के चल रही हो तो तो ये गलत है। अगर आप ये मान के चल रहे हो कि राम और हैज़, तो ये मेरा करेक्ट है। अगर यहाँ पर एग्ज़ाम में वो ऐसा दें और इम्प्रूवमेंट में या तो ये देंगे या फिर ये देंगे, दोनों में से एक ही देंगे। तो या तो आपको ये सेलेक्ट करना है या फिर अगर ये ना और ये मिले तो ये सही है। अब यहाँ पर इसको अपॉस्ट्रोफी एस क्यों ना माने, रीज़न है माय फ्रेंड हैज़, मेरे दोस्त के पास एक बड़ा अपार्टमेंट है, बजाय राम का अपार्टमेंट के राम के अपा-, राम के पास जो अपार्टमेंट है उससे बड़ा अपार्टमेंट मेरे दोस्त के पास है। तो यहाँ पे ध्यान दो, यहाँ पे कंपैरिजन जो है वो वर्ब के बीच में हो रहा है, होने के सेंस में। तो यहाँ पर राम्स अपार्टमेंट नहीं, देखो यहाँ पे फ्रेंड के, फ्रेंड के बगल में तो वर्ब है ना, फ्रेंड का क्या, तो फ्रेंड का अपार्टमेंट, तो अपार्टमेंट यहाँ पे तो लिखा नहीं है, माई अपार्टमेंट या माई फ्रेंड्स अपार्टमेंट, अपॉस्ट्रोफी से तो तुलना हो नहीं रही है। यहाँ पर तो होने के लिए, हैज के लिए कंपैरिजन हो रहा है, राम हैज। तो यहाँ पे ये रियल में सेंटेंस है तो सही, लेकिन अपॉस्ट्रोफी एस नहीं है, यहाँ पर ये हैज है, इसलिए सेंटेंस सही है। खूब समझना ध्यान से, दस पंद्रह बार वीडियो देखना तब मेरी बात समझ आएगी कि कोई इम्प्लाइड कंपैरिजन समझ में नहीं आता है, अर्थ पूरा सही निकलता है इनका। I want to speak faster than, I want to speak faster than reading. अब ध्यान दो कि यहाँ पे कंपैरिजन किसके बीच में हो रहा है कि मैं बोलना चाहता हूँ, मैं तेज बोलना चाहता हूँ बजाय पढ़ाने के। तो कंपैरिजन जो है यहाँ पर किसके बीच में हुआ है, एक इन्फिनेटिव का कंपैरिजन एक इन्फिनेटिव से ही तो होगा। वही बात समझाई मैंने, पेन का कंपैरिजन पेन से ही तो होगा, जेरंड के कंपैरिजन जेरंड से होगा। इस तरह से यहाँ पर रीडिंग ना होकर के आ जाएगा टू रीड। अभी सेंटेंस गलत है। बुक्स क्या कहती है, देन के बाद टू प्लस वी वन नहीं आता है, लेकिन वो लॉजिक नहीं होता। लॉजिक इसका ये है कि अगर मैं ये कहूँ कि जैसे कि in the hall and in the kitchen, तो यहाँ पे कॉमन जो है वो प्रपोर्शन यहाँ पे एक बार आ गया है और हॉल के लिए भी इन आ सकता है और किचन के लिए इन आ सकता है, तो यहाँ पे इन दोबारा रिपीट नहीं करेंगे। ऐसे यहाँ पे टू जो है इसने इसको इन्फिनेटिव बना दिया तो दोबारा टू रिपीट नहीं करेंगे, इसलिए यहाँ पर केवल रीड आएगा। I want to speak faster than read. बात आई समझ में? बुक्स हमेशा आधा अधूरा ही ज्ञान देती हैं, इसलिए हमें प्रॉब्लम होती है। तो यहाँ पे इन्फिनेटिव का कंपेयर इन्फिनेटिव से होगा, इन्फिनेटिव में टू रिपीट इसलिए नहीं होगा क्योंकि एक बार टू आ चुका है। अब देखते हैं आगे। To transport goods by sea is cheaper than land, यानी कि समुद्री समुद्र के माध्यम से ट्रांस गुड्स को ट्रांसपोर्ट करना वो ज़्यादा सस्ता पड़ता है बजाय धरती से। धरती से या धरती या ज़मीन से, ज़मीन से से ऐसा निकल रहा है ना, तो देखो यहाँ पे टू प्लस वी वन यानी कि इन्फिनेटिव यूज़ हुआ है और प्रपोर्शन आया है बाई। अब ध्यान दो, टू प्लस वी वन यहाँ पे प्रपोजिशन आया था एट, हमने एट लगा के पूरा काम चला दिया था, तो इन्फिनेटिव होने की वजह से हम यहाँ पर प्रपोजिशन के लिए फॉलो करेंगे बाई और सेंटेंस अपना हो जाएगा करेक्ट। मैं गारंटी लेता हूँ जो पेड क्लासेस होती हैं उनसे ज़्यादा मैं देने की कोशिश कर रहा हूँ और उम्मीद है आपको हर एक चीज़ समझ में आ रही होगी। चीज़ें समझ में नहीं आ रही हो तो कमेंट मत करना, दस पंद्रह बीस बार देख लेना, ये मेरी बात मान लीजिए, दस पंद्रह बीस बार देख लेना वीडियो अलग अलग टाइम पर, तब भी समझ में ना आए तब कमेंट करना कि समझ में नहीं आए। अगर आपको रियल में अच्छा लगा पढ़ के तो कमेंट जरूर करना कि हाँ समझ में आया है। अब देखते हैं हम लोग आगे।